durg के शिवनाथ नदी मार्ग पर स्थित देशी शराब दुकान में अज्ञात चोरों ने नगद राशि चोरी कर ली। इतना ही नहीं, उन चोरों ने दुकान में बने गल्ले को ही उखाड़ ले गए। पूरा मामला सीसीटीवी फुटेज में कैद हो गया है। कोतवाली थाना अंतर्गत नया पारा में स्थित देशी शराब दुकान का बीती रात अज्ञात चोरों ने ताला तोड़कर लाखों रुपए नगद की चोरी कर ली। durg पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। इस संबंध में मिली जानकारी के मुताबिक नयापारा स्थित मदिरा दुकान में अज्ञात चोरों ने रात में धावा बोल दिया और दरवाजे का ताला तोड़कर चोर अंदर प्रवेश किए और और लोहे के बड़े गल्ले को ही उखाड़कर साथ में लेकर चले गए।
वही के जो है
इस मामले में दिलचस्प बात ये रही कि वहां पर दो सुरक्षा कर्मियों की ड्यूटी थी जो रात में गश्त दे रहे थे। इसके बावजूद आरोपी बड़े ही चतुराई से घटना को अंजाम देकर फरार हो गए। इस घटना से पुलिस महकमे में हड़कंप मचा हुआ है। देसी मदिरा दुकान का ठेका BIS Bombay integrated secret India limited company को मिला हुआ है और ऐसा बताया जा रहा है कि शराब भट्टी के गल्ले में लगभग 10 लाख रुपए रखे हुए थे। कोतवाली पुलिस ने शक के आधार पर देसी शराब दुकान के एक कर्मचारी सहित अन्य संदेहियों से पूछताछ कर रही है और सीसीटीवी में कैद फुटेज को खंगाल रही है। फुटेज में चार आरोपी दरवाजा तोड़कर अंदर जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें, घटना रात लगभग ढाई बजे की है। बारिश के कारण भीग जाने पर आरोपितों ने शराब दुकान में रखे कर्मियों के ड्रेस कोड वाली टी शर्ट को पहनकर बाहर जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस मामले में durg कोतवाली थाना प्रभारी विजय यादव ने कहा कि पुलिस इस मामले में संदेहियों को पकड़कर पूछताछ कर रही है। उम्मीद है कि जल्द ही आरोपी पकड़ लिए जाएंगे। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.